Guys welcome to current affairs. स्वागत है आपका आज की करंट अफेयर की क्लास में current affairs के चैनल पर। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपको करना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब। चैनल सब्सक्राइब करते वक्त इस बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड बिल्कुल भी मिस ना करें। आप कर सकते हैं हमें फॉलो फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और ट्विटर पर डेली अपडेट्स के लिए। इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। बने रहिएगा वीडियो के आखिरी तक, क्योंकि आखिरी में मैं पूछती हूँ आपसे एक सवाल जिसका देना होता है आपको कमेंट सेक्शन में जवाब। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, Which of the following has become the top ranked Indian company to feature in the latest Fortune Global 500 list in 2019? निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी 2019 में नवीनतम फॉर्च्यून ग्लोबल 500 की सूची में शामिल होने वाली शीर्ष भारतीय कंपनी बन गई है? तो ये कंपनी जो है वो बन गई है रिलायंस इंडस्ट्रीज। जी हाँ, रिलायंस इंडस्ट्रीज जो है फॉर्च्यून 500 के लिस्ट में शामिल होने वाली भारतीय कंपनी बन गई है। ये लिस्ट जो है ये 2019 के लिए है, ठीक है। रिलायंस इंडस्ट्री मतलब कि आरआईएल नवीनतम फॉर्च्यून ग्लोबल 500 की सूची में शामिल होने वाली शीर्ष भारतीय कंपनी बन गई है। ऑयल टू रिटेल प्रमुख ने राज्य संचालित भारत तेल निगम आईओसी को शीर्ष रैंक वाली भारतीय कंपनी के रूप में पछाड़ दिया है। मतलब इसके पहले कौन था? आईओएल था, ठीक है। अभी कौन बन गया 2019 में? रिलायंस इंडस्ट्रीज बन गया। आरआईएल ने 42 सूची में सुधार करते हुए नवीनतम सूची में 106 रैंक प्राप्त की है। आईओसी ने 20वें स्थान की छलांग दर्ज करते हुए अपनी उपस्थिति को 117वीं रैंक में सुधार किया है। तो बेसिकली आईओसी ऐसा नहीं है कि अब लिस्ट से बाहर हो चुकी है, आईओसी अभी भी लिस्ट में है, पर अब वो रिलायंस जो है उससे आगे बढ़ गई है। रिलायंस की जो रैंकिंग है वो 106 हो गई है और जिसके साथ ही आईओसी की रैंकिंग जो है वो 117 हो गई है, ठीक है। Indian Oil Corporation IOC, RIL मतलब रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, where has the American digital payment firm PayPal launched its third global technology centre in July 2019? अमेरिकी डिजिटल भुगतान भुगतान फर्म ने फर्म पेपैल ने जुलाई 2019 में अपना तीसरा वैश्विक प्रौद्योगिकी केंद्र कहाँ लॉन्च किया है? तो ये लॉन्चिंग हुई है हैदराबाद में। जी हाँ, हैदराबाद बैंगलोर के बाद सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला आईटी सिटीज़ में से एक बन गया है। इसी वजह से जो भी आईटी फर्म्स है या जो भी फाइनेंशियल जाइंट फर्म्स हैं उनका टारगेट पहला तो बैंगलोर होता है, दूसरा हैदराबाद होता है, ठीक है। आपको याद रखना है कि पेपल ने पेपैल ने जो है कहाँ अपना लॉन्च किया है ये प्रौद्योगिकी केंद्र? हैदराबाद में लॉन्च किया गया है। अमेरिकी डिजिटल भुगतान फर्म पेपल ने भारत के पदचिन्ह का विस्तार की घोषणा तीसरी वैश्विक प्रौद्योगिकी केंद्र के का शुभारंभ जो है वो हैदराबाद में किया। हैदराबाद सुविधा दुनिया भर के ग्राहकों को अत्याधुनिक डिजिटल भुगतान समाधान प्रदान करने के लिए और फाइनेंशियल मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट के सहित लगभग 100 इंजीनियरों को वहाँ पे अपॉइंट किया जाएगा। पेपाल के अन्य केंद्र चेन्नई और बेंगलुरु में हैं। पेपाल होल्डिंग्स इंक एक अमेरिकन कंपनी है जो दुनिया भर में ऑनलाइन भुगतान प्रणाली का संचालन करती है और जो ऑनलाइन मनी ट्रांसफ़र का समर्थन करती है और पारंपरिक पेपर विधियों जैसे चेक, मनी ऑर्डर के लिए इलेक्ट्रॉनिक विकल्प के विकल्प के रूप में काम करती है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Who will take over as the new union home secretary? नए केंद्रीय गृह सचिव का पदभार कौन संभालेगा? तो ये संभालने वाले हैं अजय कुमार भल्ला जी। ठीक है, अजय कुमार भल्ला जो हैं वो नए केंद्रीय गृह सचिव का पदभार संभालने वाले हैं। अजय कुमार भल्ला को तत्काल प्रभाव से केंद्रीय गृह मंत्रालय में विशेष कर्तव्य पर रूप में कर्तव्य के लिए नियुक्त किया गया है। अजय कुमार भल्ला नए केंद्रीय गृह सचिव राजीव गौबा की जगह लेंगे। तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, नंबर वन कि अभी केंद्रीय गृह सचिव अपॉइंट हुए हैं जिनका नाम है अजय कुमार भल्ला। अच्छा, तो इसके पहले कौन थे? तो इसके पहले राजीव गौबा थे। तो अजय कुमार भल्ला जी ने राजीव गौबा जी को रिप्लेस करते हुए, मतलब उनका टेन्योर खत्म हो गया था, तो अब राजीव गौबा जी जो केंद्रीय सचिव वो अब नहीं है। अब जो है तत्कालीन सर्विंग कौन है? अजय कुमार भल्ला जी। ठीक है, क्या है? केंद्रीय सचिव हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Who is the author of Chandrashekhar the last icon of ideological politics? Chandrashekhar the last icon of ideological politics का लेखक कौन है? तो हरिवंश और रवि दत्त वाजपेयी, ये दोनों जो हैं वो इस किताब के लेखक हैं। इन दोनों ने मिलकर के ये किताब लिखी है। आगे हम लोग बढ़ेंगे और देखेंगे इस क्वेश्चंस के डिटेल्स। उसके पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर है हरिवंश जी और रवि दत्त वाजपेयी जी, दोनों ने मिलकर के ये पुस्तक लिखी है। पीएम मोदी ने चंद्रशेखर पर किताब का विमोचन किया। Chandrashekhar last icon of ideological politics नामक पुस्तक राज्यसभा में उप सभापति हरिवंश और रवि दत्त वाजपेयी द्वारा लिखी गई है। पीएम ने बताया कि नई दिल्ली में भारत के प्रधानमंत्रियों के किशोर मूर्ति भवन परिसर में इनका एक संग्रहालय भी बनाया जा रहा है। संग्रहालय का मतलब होता है म्यूजियम बनाया जा रहा है, ठीक है।
चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Asian Development Bank has sanctioned rupees 1925 crore project for upgradation of power generation and distribution in dash. एशियाई विकास BANK मतलब कि एशियन डेवलपमेंट BANK ने बिजली उत्पादन और उन्नयन और वितरण के लिए 1925 करोड़ रुपए किस राज्य को दिए हैं? तो ये मिला है त्रिपुरा राज्य को। जी हाँ, नॉर्दर्न स्टेट है, सेवन सिस्टर्स में से एक है त्रिपुरा राज्य, उनको मिला है ये। एशियन डेवलपमेंट BANK ने त्रिपुरा में बिजली उत्पादन और उन्नयन वितरण के लिए 1925 करोड़ रुपए की परियोजना को मंजूरी जो है वो दे दी है। इस परियोजना को तिरसठ मेगावाट रोखिया परियोजना की क्षमता को बढ़ा करके 120 मेगावाट करने और गुमटी हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना को आधुनिक बनाने के लिए भी मंजूरी दे दी गई है। रोखिया परियोजना पश्चिम त्रिपुरा जिले में स्थित है, जबकि गुमटी परियोजना गोमती जिले में स्थित है। ठीक है, तो इन दोनों परियोजनाओं के लिए एशियन डेवलपमेंट BANK मतलब कि एडीबी ने 1925 करोड़ रुपीस दिए हैं, ताकि इनका जो एक तो करंटली जितना प्रोड्यूस कर रहे हैं उससे ज़्यादा ये उनका पावर बढ़ाया जा सके और और भी ज़्यादा डेवलपमेंट इन दोनों केंद्रों में किया जा सके। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. On which company did US regulators formalised a record of 5 billion US dollar fine for the violation of users privacy? अमेरिकी नियामकों ने किस कंपनी पर उपयोगकर्ताओं की गोपनीय गोपनीयता के उल्लंघन के लिए 5 बिलियन यूएस डॉलर्स का जुर्माना लगाया? ये रिसेंटली हुआ है, तो इस ये जुर्माना लगाया है फेसबुक पर। यूएस गवर्नमेंट ने फेसबुक पर फाइव फाइव बिलियन डॉलर्स का जो है वो जुर्माना लगाया है। जानते हैं क्यों लगा है फेसबुक पर आखिर जुर्माना? अमेरिकी के नियामकों ने कैम्ब्रिज एटलांटिका डेटा घोटाले में उपयोगकर्ताओं की गोपनीयता के उल्लंघन के लिए फेसबुक पर 5 बिलियन यूएस डॉलर्स का जुर्माना औपचारिक रूप से शामिल किया, जिसमें 87 मिलियन उपयोगकर्ता शामिल थे। मतलब 87 मिलियन उपयोगकर्ता का डेटा जो है फेसबुक ने, ऐसा मानती है यूएस गवर्नमेंट कि उसने वायोलेट किया है, जिसके वजह से इसे पाँच मिलियन, पाँच बिलियन डॉलर का जो है जुर्माना इनको लगाया गया है। किसी भी कंपनी पर उपभोक्ता की गोपनीयता को उल्लंघन करने के लिए जुर्माना किसी भी कंपनी पर लगाया जा सकता है और किसी भी उल्लंघन के लिए अमेरिकी सरकार द्वारा अब तक का ये सबसे बड़ा जो लगाया हुआ जुर्माना है। तो फेसबुक बहुत बड़ा जायंट है, सबको पता है, सोशल मीडिया का सबसे बड़ा प्लेयर जो है फिलहाल फेसबुक ही है। तो फेसबुक पर यह आरोप है कि उसने अपने 87 मिलियन यूज़र्स का जो डेटा है वो जो डेटा वायोलेशन के नियम होते हैं उनके खिलाफ उनकी प्राइवेसी को लीक किया था।
यूएस गवर्नमेंट ने इसको मद्देनजर रखते हुए फेसबुक पर पाँच मिलियन डॉलर का, पाँच बिलियन डॉलर यूएस डॉलर्स का जुर्माना लगाया और ये अब तक का यूएस गवर्नमेंट का लगाया हुआ सबसे, किसी भी कंपनी के ऊपर सबसे बड़ा जुर्माना है, सबसे बड़ा अमाउंट है मतलब, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. British Prime Minister Boris Johnson has appointed Indian origin dash as country home secretary. British प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने भारतीय मूल के डैश को देश का गृह सचिव नियुक्त किया है। तो यह गृह सचिव नियुक्त हुई हैं जो कि भारतीय मूल की हैं, प्रीति पटेल। ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने भारतीय मूल की प्रीति पटेल को देश का गृह सचिव नियुक्त किया है। प्रधानमंत्री ने पूर्व गृह सचिव साजिद जाविद को वित्त सचिव या कुल अधिपति के रूप में फिलिप हैमंड से पदभार संभालने के लिए नामित किया है। ब्रेक्सिट हेडलाइनर डोमिनन, डोमिनिक राब को देश के विदेश के देश विदेश के सचिव के रूप में नामित किया गया है। तो ये सारे नाम आपको याद रखने हैं, ये सारे नाम मैं डिस्कस कर रही हूँ, ये सारे नाम आपको याद रखने हैं, किसको कौन सी पोस्ट मिल रही है ये भी आपको याद रखने हैं। पॉलिटिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है, मैं बार बार बताती हूँ। 2019 के जो क्वेश्चंस होंगे वो most of the questions politics based होंगे, तो डेफिनेटली चाहे भारत की हो या विदेश की हो, याद तो आपको रखना ही है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Who took charge as the new governor of Andhra Pradesh? Andhra Pradesh के नए राज्यपाल के रूप में किसने कार्यभार संभाला? बोरिस बेकर, सी प्रवीण कुमार, विश्वभूषण हरिश्चंद्रन या सुभाष चंद्र गर्ग। इन चारों में से कोई एक आंसर है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए देख लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर है विश्वभूषण हरिश्चंद्रन। विश्वभूषण हरिश्चंद्रन ने आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में आंध्र प्रदेश के नए राज्यपाल के रूप में कार्यभार संभाला। उनकी शपथ एपी हाई कोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश प्रवीण सी प्रवीण कुमार ने दिलाई। तो आपको यहाँ पे याद क्या क्या रखना है? नंबर वन कि कहाँ के राज्यपाल नियुक्त हुए? आंध्र प्रदेश के नियुक्त हुए। कहाँ पे शपथ ली? विजयवाड़ा में ली। किसने ली? विश्वभूषण हरिश्चंद्र ने ली। और किन्होंने इनको शपथ दिलाई? वहाँ के चीफ जस्टिस जो हैं सी प्रवीण कुमार, इन्होंने उनको सब शपथ दिलाई। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Hindustan Aeronautics Limited has delivered a dash helicopter to Indian Navy. Hindustan Aeronautics Limited ने भारतीय नौसेना को एक डैश नाम का हेलीकॉप्टर जो है वो वितरित किया है। तो इस हेलीकॉप्टर का नाम है चेतक। चेतक को जो है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने अब तैयार करके बना बना करके आईएनएस, मतलब इंडियन नेवी को, इंडियन नेवी सर्विसेज को दे दिया है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL ने भारतीय नौसेना के लिए चेतक हेलीकॉप्टर को समय से पहले ही पहुंचा दिया है। HAL ने आठ चेतक हेलीकॉप्टर की आपूर्ति के लिए अगस्त 2017 में भारतीय नौसेना के साथ एक अनुबंधन पर हस्ताक्षर किए थे। अगस्त 2019 में दो हेलीकॉप्टर वितरित किए जाने थे, जबकि शेष को अगस्त 2020 में वितरित किया जाना था। बेसिकली तो ये इंडियन नेवी ने ऑर्डर कब प्लेस किया था? 2017 में किया था। कितने हेलीकॉप्टर्स के लिए किया था? आठ चेतक हेलीकॉप्टर्स के लिए किया था। बट कुछ जो है वो इस साल डिलीवर होने वाले थे अगस्त में, और कुछ साल कुछ जो है वो 2020 में डिलीवर होने वाले थे। बट समय से पूर्व ही उन्होंने डिलीवरी इंडियन नेवी को दे दी है। किन्होंने दे दी है? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Name the deputy governor of RBI who resigned in June 2019। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आरबीआई के डिप्टी गवर्नर का नाम बताइए जिन्होंने जून 2019 में इस्तीफा दे दिया। तो ये इस्तीफा देने वाले हैं वायरल आचार्य जी। विरल आचार्य के बाहर निकलने के साथ ही आरबीआई ने अन्य तीन उपराज्यपालों को महत्वपूर्ण मौद्रिक नीति और पूर्वानुमान विभाग बीपी कानून को दे दिया है। अब अन्य सभी तीन उपराज्यपाल N N S Viswanathan, BP Kanungo और एम के जैन बारह बारह प्रत्येक बारह बारह डिपार्टमेंट्स के लिए प्रत्येक को जिम्मेदार बनाया गया है। जून 2019 में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में विरल आचार्य ने इस्तीफा जो है वो दे दिया था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैं बार-बार बताती हूँ कि this question is really important. ठीक है, so yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Now it's time for question of the day. तो आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, what was the theme of World Brain Day 2019? World Brain Day 2019 का विषय क्या था? Migraine the painful truth, our brain our future, clean air for brain, pure air for breathing. इन चारों में से कोई एक है आंसर। जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए अगर आपको ये आंसर आता है, बहुत अच्छी बात है। आंसर नहीं आता है तो घबराने की बात नहीं है, कल के वीडियो देख लीजिए, इस क्वेश्चन को अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन किया है। So guys, thank you so much for watching. PDF जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज़रूर से ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। पीडीएफ में जो रेड कलर का ऑप्शन आपको दिखेगा वो होगा आपका डेफिनेटली आंसर, जो आपके रिवीजन में मदद करेगा। इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप हमसे जुड़ सकते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी माध्यम से। हमारा ऑनलाइन नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। Feel free to WhatsApp us for any queries. So thank you so much for watching. Stay tuned to current affairs.